नमस्कार शिक्षक साथियों, आज आपको पता ही था कि सुप्रीम कोर्ट में हमारा सुनवाई था। चौदह लाख लोग अभ्यर्थी इस केस पर नज़र बनाए हुए थे और आपको पता ही है कि देश के सबसे बड़े वकील, चौथे नंबर पर उनका स्थान आता है पूरे देश में, मुकुल रोहतगी सर को हम लोगों ने इस मामले में हायर किया था, रखा था। हमारी दुर्भाग्यपूर्ण है कि हमारा जो बेंच गलत बेंच मिल गया, हिमा कोहली मैम का बेंच मिल गया, जिसके कारण ऑलरेडी वेस्ट बंगाल का मामला वहाँ पे Nios का गया हुआ था। वो पहले ही लगभग दस दिन पंद्रह दिन पहले ही वो डिसीजन दे चुकी हैं कि भाई आप जाइए हाई कोर्ट में और हाई कोर्ट से आइए। अब वही जो मामला है वो हम पे भी थोप दिया गया कि भाई एक ही मामला में हम अलग अलग डिसीजन कैसे दे दें। जब हमारे एडवोकेट साहब जो है लगातार जब विरोध करने लगे, लगातार जब बोलने लगे, प्रेशर बनाने लगे, तो मैम ने कहा कि नहीं रूल्स है, प्लीज़ आपको जाना होगा, आप आइए हम आपको रिलीफ देंगे। उन्होंने कहा कि आप एस एल पी लेके आइए, हम आपको रिलीफ देंगे, आपको जो है गवाई सर का बेंच या आपको स्पेशल बेंच दे देंगे। उन्होंने बार बार मतलब आप इतने सीनियर वकील हैं कि भाई जो उनका जो लहजा था वो बहुत जो जो क्योंकि वो हमेशा यदि वो चीज़ को पसंद नहीं आता तो उस बेंच में लोगों को डांट पड़ती है, लेकिन क्योंकि इतने सीनियर वकील थे कि रिक्वेस्ट करने लगे हिमा माहिनी हिमा कोहली मैम की, भाई आप जाइए हाई कोर्ट में, आपका हम सुनेंगे, आपका सारा। एक बात वो उन्होंने कहा कि आप रिव्यू में जाइए, तो हमारे एडवोकेट साहब कहे कि हम तो पार्टी नहीं थे, तो आप, आपको सुनना होगा, हम रिव्यू कैसे हम दायर कर सकते हैं, हम तो वहाँ पार्टी नहीं थे। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, आप पार्टी नहीं थे तो कोई बात नहीं, आपका सारा बात सुनेंगे, आप जो कहेंगे एक एक चीज को कंसिडर किया जाएगा। लेकिन क्योंकि लॉ और रूल के अकॉर्डिंग हम बंधे हुए हैं, क्योंकि उनके मन में पहले से ही एक बात था कि भाई हम ऑलरेडी इसी मामले में हम हाई कोर्ट में भेज चुके हैं वेस्ट बंगाल को, तो आपको एक ही मामला में अलग कैसे हम जो है डिसीजन दे दें। तो इस तरह का जो चीज़ें थी, इसी की वजह से मुझे पुनः पटना हाई कोर्ट में या फिर जो भी हमारे साथ केस टैग था उस राज्य में कहा गया कि आप हाई कोर्ट से डिसमिस करा के आइए, एस एल पी लेके आइए, तब आपकी हम सारी बातों को सुनेंगे। तो खैर उसके लिए चिंता नहीं करना है, हौसला जो है तो हमारा आज क्योंकि एक बहुत बड़ा बजट, क्योंकि हम क्षमता से ज़्यादा, औकात से ज़्यादा बड़ा वकील हम लोगों ने रखा था, इसलिए रखा था कि आज हो सकता है कि बेहतर सुनवाई होगी तो हमारा जीवन बदल सकता है। हमारा हमारा जीवन में जो समस्याएं हैं, हमारी पूरी तैयारी थी, हमारे पूरे टीम लोग आए यहाँ पे पहुँचे हुए थे, दो दिन से ब्रीफिंग चल रहा था, तरीके से हम एडवोकेट साहब को सारा बात बता रहे थे। एक मॉर्निंग में भी हम लोगों ने मीटिंग रखा था कि कोई भी चूक ना हो जाए।
और पूरी तैयारी के साथ हम कोर्ट में गए थे, लेकिन ऑलरेडी हिमा कोहली मैम पहले से डिसाइड करके आई थी, पहले से पढ़ के आई थी कि ना इस मामला में हमने ये डिसीजन दिया और हमको यही डिसीजन देना है। तो खैर कोई बात नहीं है, हमको सबसे बड़ा अच्छा बात तो ये हुआ कि कोर्ट ने खुद कहा कि हम आपको आपको जो है आप विड्रॉल कर लीजिए। कोर्ट ने कहा कि हम आपको लिबर्टी देते हैं, आपको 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 हम लिबर्टी दे रहे हैं कि आप मामला को विड्रॉल कर लीजिए, विड्रॉल करके पुनः आइए। मतलब कोर्ट ने हमको इतना रियायत और सॉफ्ट हमसे बिहेव किया कि कोई बात नहीं है, आप आ गए हैं तो आपको कोई बात नहीं है, हम आपको जो है विड्रॉल करा देते हैं, आप विड्रॉल आप कर लीजिए। तो हमारा केस विड्रॉल कर लिया गया है, वापस कर लिया गया है। एक ही लॉस हुआ है हुआ है कि हमें पैसों की क्षति हुई है, खैर, लेकिन अब कोर्ट भी अब आगे से हमको सुनेगा, क्योंकि वो कोर्ट ने कमिटमेंट कर लिया है कि आप एसएलपी लेके आइए, हम लार्जेस्ट बेंच में भेज देंगे या फिर गवाई सर के बेंच में भेज देंगे। उसके बाद हमारा जो एडवोकेट साहब जो हैं वो लंच के दरमियान जो है ऑफ कोर्ट भी जाके मुलाकात किए हैं और कमिटमेंट किया गया है कि नहीं, जो भी है समस्या है आपको सुना जाएगा, लार्जेस्ट बेंच में आप बोलेंगे तो भेजा जाएगा। हालांकि सब बात हमको नहीं कहना चाहिए, लेकिन आपको आप लोग अभ्यर्थियों को बताना चाहते हैं कि कोर्ट आपके पक्ष में है अभी, क्योंकि पहले डिसीजन दे चुका था, इसलिए वो लॉ के अकॉर्डिंग बंधे हुए हैं, इसलिए हमें कहा गया कि आप हाई कोर्ट जाइए। हम लोग करेंगे तैयारी हाई कोर्ट का, उसमें कोई चिंता नहीं करना है हम लोग, लेकिन हाँ इसमें वक्त लगेगा, समय लगेगा। कितना दिन समय लगता है, क्योंकि हाई कोर्ट में जल्दी सुनवाई होता नहीं है, अभी मेंशनिंग भी नहीं हो रहा है, आप स्लिप पे मेंशनिंग होता है। हम लोग करेंगे आराम से, धीरे धीरे काम करेंगे, इसको जीतेंगे। देखिए जीवन में अब कुछ रहा नहीं है, अब नौकरी करना है, लड़ाई लड़ना है, हर हाल में इस डिग्री को आज मान हो, छः महीना में मान हो, तीन महीना में मान हो, नौ महीना में मान हो, जब हो तब होगा। और हर हाल में जैसे हो, जिस तरह से हो, हम लोग करेंगे। और हमेशा हमारा मानना है कि जीवन में हम एक ही काम गलत किए हैं कि Nios की डिग्री हम हमेशा महंगा काम करते हैं, बस यही एगो काम किए हैं कि Nios की डिग्री सस्ते में हम लोग, सस्ता क्या आप कह सकते हैं कि तो भाई तो उतना ही कॉस्ट लग गया है, लेकिन खैर जो भी हो, जो हुआ सो हुआ, लेकिन अब हर हाल में इस डिग्री को हम लोग मान करा के रहेंगे। हमारा यही प्रेयर है कि जो बात नहीं न्यायालय में हो पाया है वो बात पुनः यदि हम करें कहेंगे तो कंसीडर होगा। आपको हम बता दे, देते हैं, जब मुकुल रोहतगी सर के हम लोग केस लेके गए थे और हम लोगों ने अपना बात को रखा और हम हमारे जो एआरओ साहब कहे कि ऑलरेडी डिसाइडेड मामला है, तो वो चौंक गए, अरे डिसाइडेड मामला मतलब ऑलरेडी यदि कोई सुप्रीम कोर्ट से कोई फैसला आ जाता है तो वो पत्थर का लकीर हो जाता है। लेकिन उसके बाद हमारे यारो साहब ने, हमारे एडवोकेट साहब पूरा तरीके से चीज़ों को बताया कि सर इसमें ये छूट गया है, ये बातें करना था, ये ये डॉक्यूमेंट लगाना था। तो बोले अरे हाँ ये तो गलत हुआ है, ये तो कंसीडर होगा, ये तो गवई सर के ही बेंच में मामला जाएगा या लार्जेस्ट बेंच मिलेगा, थ्री बेंच मिलेगा, तो वहाँ पे कंसिडर किया जाएगा। क्योंकि बड़ा वकील जो है कोई गलत केस रहेगा तो लेगा ही नहीं डिसाइडेड मामला को, क्योंकि उनको पैसा की कमी नहीं है। यदि हमारे केस में मेरिट नहीं होता तो वो केस लेते ही नहीं। बड़ा वकील को पैसा का, का मोह नहीं होता है, वो केस किसी भी हालत में हारना नहीं चाहते हैं। तो खैर तब होगा और हर हाल में जैसे हो जिस तरह से हो हम लोग करेंगे। और हमेशा हमारा मानना है कि जीवन में हम एक ही काम गलत किए हैं कि Nios की डिग्री हम हमेशा महंगा काम करते हैं, बस यही एगो काम किए हैं कि Nios की डिग्री सस्ते में हम लोग, सस्ता क्या आप कह सकते हैं कि तो भाई तो उतना ही कॉस्ट लग गया है, लेकिन खैर जो भी हो, जो हुआ सो हुआ, लेकिन अब हर हाल में इस डिग्री को हम लोग मान करा के रहेंगे। हमारा यही प्रेयर है कि जो बात नहीं न्यायालय में हो पाया है वो बात पुनः यदि हम करें, कहेंगे तो कंसिडर होगा। आपको हम बता दे, देते हैं, जब मुकुल रोहतगी सर के हम लोग केस लेके गए थे और हम लोगों ने अपना बात को रखा और हम हमारे जो एआरओ साहब कहे कि ऑलरेडी डिसाइडेड मामला है, तो वो चौंक गए, अरे डिसाइडेड मामला मतलब ऑलरेडी यदि कोई सुप्रीम कोर्ट से कोई फैसला आ जाता है तो वो पत्थर का लकीर हो जाता है। लेकिन उसके बाद हमारे यारो साहब ने, हमारे एडवोकेट साहब पूरा तरीके से चीज़ों को बताया कि सर इसमें ये छूट गया है, ये बातें करना था, ये ये डॉक्यूमेंट लगाना था। तो बोले अरे हाँ ये तो गलत हुआ है, ये तो कंसीडर होगा, ये तो गवई सर के ही बेंच में मामला जाएगा या लार्जेस्ट बेंच मिलेगा, थ्री बेंच मिलेगा, तो वहाँ पे कंसिडर किया जाएगा। क्योंकि बड़ा वकील जो है कोई गलत केस रहेगा तो लेगा ही नहीं डिसाइडेड मामला को, क्योंकि उनको पैसा की कमी नहीं है। यदि हमारे केस में मेरिट नहीं होता तो वो केस लेते ही नहीं। बड़ा वकील को पैसा का, का मोह नहीं होता है, वो केस किसी भी हालत में हारना नहीं चाहते हैं। तो खैर आज हम लोगों को जो है उसके बाद भी हम लोगों को माननीय विद्यमान जो है मुकुल सर ने हम लोगों को आश्वासन दिया है कि आप आइए दोबारा, आप वहाँ से डिसमिस करा के आइए और हम इसको तरीके से लड़ेंगे आप लोगों को, क्योंकि हम लोगों को चेहरा देख के उन लोगों को लग रहा था कि सब बच्चा सब कितना परेशान है। और क्योंकि हम लोग इतना तनाव में हो गए थे कोर्ट में कि मतलब आपको हम लोग बता नहीं सकते हैं कि भाई सुनवाई, क्योंकि बहुत उम्मीद लेके हम लोग यहाँ पहुँचे थे और बहुत पाई पाई इकट्ठा करके हम लोगों ने, क्योंकि इतना बड़ा वकील आज तक हम लोगों ने जीवन में नहीं रखा है, रख के सुनवाई कराने का हम लोगों ने प्रयास किया है और आगे भी हम लोग करेंगे और हर हाल में जीतेंगे। जो अभ्यर्थी वंचित हैं उनको न्याय मिलेगा। हमको नहीं पता कब न्याय मिलेगा, कितना समय लगेगा, लेकिन इतना पता है कि डिग्री हमारा एलिजिबल है और हमको न्याय मिलेगा। तो जितने भी हमारे साथी हैं, ऐसा नहीं है कि खेल ख़त्म हो गया है। लोग ग्रुप में लिख रहे हैं कि अब क्या होगा, तो जीवन बर्बाद हो गया, खेल ख़त्म हो गया। खेल तो अभी बहुत बाकी है। जब तक पूरा बात हम कह नहीं लेंगे कोर्ट को, अपना कलेजा नहीं शांत कर लेंगे सारा मामला बता के, <clears throat> कोर्ट को कंसिडर करना होगा करेगा, नहीं करना होगा नहीं करेगा, वो बात का चीज़ है। लेकिन हम अपना बात तो कहें, हम हमारा राज्य बात तो कहे कि साहब ये ये चीज़ें हैं, हमारा करिकुलम ये है, पाठ्यक्रम ये है। तो खैर जो भी मैं विशेष क्या कहूँ, इस अब अभी हम लोग दिल्ली में ही हैं और रहेंगे। कल पुनः मीटिंग है हमारा, मुकुल रोहतगी सर से दोबारा मीटिंग है शाम में। उसके बाद मीटिंग के बाद क्या रणनीति होती है, कैसे हमको हाई कोर्ट में जाना है, क्या रास्ता हमको बताते हैं, उसी रास्ते पे हम लोग को चलना है और चल के पुनः एसएलपी लेके हम लोग सुप्रीम कोर्ट में आएंगे और तरीके से हम लोग जीतेंगे। आपको चिंता नहीं करना है। हमको परेशानी हो रहा है, हम हम पिछले दो महीना तीन महीना से केस की तैयारी में थे और आपको लगातार गांधी मैदान में मीटिंग पर मीटिंग करके पाई पाई इकट्ठा किए हैं, लोगों को जोड़े हैं, मुहिम बनाए हैं, दूसरे राज्यों को जोड़े हैं। सारा को जोड़ने के बाद यदि इतना बड़ा झटका लग जाए कि कोर्ट कह दे कि नहीं हम आप फिर से आइए, तो हमारे लिए तो दुख की बात है, हमारे सारे अभ्यर्थियों के लिए दुख की बात है। लेकिन हौसला हमको छोड़ना नहीं है। न्यायालय में है तो न्यायालय में वक्त लगता है, लेकिन न्याय मिलेगा। बस इतना ही कहना है। बाकी अपडेट अभी हम लोग दिल्ली में ही हैं, रहेंगे कुछ दिन, अभी दो तीन दिन अभी यहीं पे हैं हम लोग। सारा जब तक पूरा मापदंड तय नहीं कर लेते हैं तब तक हम लोग यहाँ से नहीं आएंगे और पूरी तैयारी के साथ फिर जोर शोर से हम लोग इस मामले में लगेंगे।
एसएलपी लेके आएंगे, सुनवाई होगी, लार्जेस्ट बेंच का हम लोग अपील करेंगे, नहीं तो गवई सर के भी बेंच में जाएगा। तो मुझे पता है कि बड़े वकील के साथ हम जाएंगे तो बात को मनवा ले। जैसे आज क्या हुआ, आप हिमा कोहली के बेंच में कोई मामला बिना बिना डांटे हुए किसी को छोड़ती ही नहीं है, लेकिन हमारा मामला गया तो वो प्लीज और रिक्वेस्ट करने लगे कि आप प्लीज हाई कोर्ट जाइए, हाई कोर्ट से रिजेक्ट कराइए, उसके बाद आइए, हम आपका पूरा बात सुनेंगे, आपका समर्थन करेंगे, आपको रिलीफ दिलाएंगे, लार्जेस्ट बेंच में भेजेंगे। तो इतना दम होता है बड़ा वकील में कि भाई वो अपनी बातें, हालांकि बहस बहुत देर नहीं हुई, पाँच छः मिनट का हुआ, लेकिन इतना में ही कोर्ट को लग गया कि नहीं भाई वाकई जो है उनको लगा लगा है कि भाई हम पिछले बार जो हाई कोर्ट में भेजे हैं उसी के वजह से दोबारा एक ही मामला में अलग अलग निर्णय वो लॉ बॉन्ड से बंधी हुई हैं, इसलिए ऐसा हुआ है। खैर हमको तो पहले से ही थोड़ा सा आशंका था कि भाई इस बेंच में बहुत कुछ हमको रिलीफ नहीं मिलेगा, लेकिन हो सकता है कि बड़े वकील के साथ जाएं तो हमको मौका मिले, लेकिन कोई बात नहीं है, न्यायालय ने कमिटमेंट किया है आपसे कि आप आइए, हम आपको सुनेंगे, तो हम जाएंगे, कराएंगे सारा काम। तो हमारे बाकी साथी हैं वो भी अपना कुछ टेक्निकल, हम लोग कितना मजबूत हैं, हमारे जो है धीरेन्द्र जी काफ़ी इसमें स्टडी किए हैं, आपको शॉर्ट में चीज़ों को समझाएंगे, क्योंकि आपका आत्मविश्वास डगमगाने लगता है जब कोई हार होता है। हार किया, हमको कहा कि ठीक से दोबारा आइए, हमको विड्रॉल करा दिया गया, कहा कि भाई आप दोबारा आइए, हमारा क्या बिगड़ा है? बिगड़ा यही है कि हम फाइनेंशियली कमज़ोर हो गए, हमने पाई पाई इकट्ठा किया था, हमारा पैसा खत्म हो गया। कोई बात नहीं है, फिर जोड़ेंगे पैसा, फिर लड़ेंगे, नियोजित शिक्षक फंडिंग करेगा, आपको चिंता नहीं करना है। बाकी धीरेन्द्र जी अपना बात कहेंगे।
साथियों नमस्कार। <clears throat> मैं धीरेन्द्र कुशवाहा मध्य प्रदेश से आ गया था दो दिन पहले, मुकुल सर की ब्रीफिंग।
धीरेन्द्र जी काफ़ी इसमें स्टडी किए हैं, आपको शॉर्ट में चीज़ों को समझाएंगे, क्योंकि आपका आत्मविश्वास डगमगाने लगता है जब कोई हार होता है। हार किया, हमको कहा कि ठीक से दोबारा आइए, हमको विड्रॉल करा दिया गया, कहा कि भाई आप दोबारा आइए, हमारा क्या बिगड़ा है? बिगड़ा यही है कि हम फाइनेंशियली कमज़ोर हो गए, हमने पाई पाई इकट्ठा किया था, हमारा पैसा खत्म हो गया। कोई बात नहीं है, फिर जोड़ेंगे पैसा, फिर लड़ेंगे, नियोजित शिक्षक फंडिंग करेगा, आपको चिंता नहीं करना है। बाकी धीरेन्द्र जी अपना बात कहेंगे।
साथियों नमस्कार। <clears throat> मैं धीरेन्द्र कुशवाहा मध्य प्रदेश से आ गया था दो दिन पहले, मुकुल सर की ब्रीफिंग थी और ब्रीफिंग के लिए हम लोग आज सुबह, पहले तो हमारे आरोश सर ने किया, एक दो दिन से लगातार वो कर रहे थे। कल हम आज सुबह हम लोग पहुंचे और हम लोगों की उपस्थिति में ही चीज़ों पर चर्चा हुई। अब चूंकि क्या है, आज ये मैटर था कि केस को कैसे एक्सेप्ट करवाया जाए, क्या ऐसी चीज़ें बोली जाएं जिससे हो जाए, इसके बाद ही आगे जो मैटर उसकी मेरिट पे बाद में बात होती, इसलिए उन चीज़ों पर चर्चा हुई। बट दुर्भाग्यवश उन चीज़ों को वहां पे प्लेस करने का जो है तो मौका ही नहीं मिला, क्योंकि उसका सर ने टेक्निकल रीजन बता दिया। अब दूसरी बात, आप लोगों को लगता होगा कि दो तीन मिनट के लिए आए और इतना पैसा चला गया। सपोज करिए यदि उनको हायर ना किया जाता तो आज ये आवाज़ें उठने लगती कि इन्होंने पैसा इकट्ठा किया और जो है तो बड़ा वकील नहीं किया, है ना। तरह तरह के एलिगेशन लोग लगाते हैं। तो हमें दोनों चीज़ें ही मैनेज करके चलना है और ये भी उम्मीद थी कि हो सकता है कुछ बदलाव आ जाए। अब यहाँ पे हम बात करते हैं, जैसे उन्होंने कहा हाई कोर्ट पे जाइए, एसएलपी फिर लेकर के आइए। असल में क्या होता है, जैसे उत्तराखंड राज्य सरकार का मामला है वहाँ पे, तो वहाँ पे वो रिव्यू लेके चले गए हैं, लेकिन हमारे आपके पास राइट नहीं रिव्यू ले जाने का। हम आप ये कहेंगे कि हमें सुना जाए फिर से, तो हमें कौन सुनेगा? जो हम ज्यूरिडिक्शन हमारा क्षेत्र होता है वो हमारा हाई कोर्ट होता है। हाई कोर्ट पे हम जाएंगे और प्रॉपर तरीके से अपनी बात रखेंगे कि जो जजमेंट आया है उसके अकॉर्डिंग जो है तो आ, मतलब हम उसमें पार्टी नहीं थे, तो हम अपने हाई कोर्ट में उस चीज़ को वहां पे रखेंगे अपनी बात को कि हम कि, किस किस तरह से मजबूत हैं। हमारा सभी साथी जो सभी स्टेट के साथी उनसे अपील ये है कि आप यदि किसी हाई कोर्ट में जा रहे हैं, लगभग आप सब जाएंगे धीरे धीरे करके हाई कोर्ट में, फिर उससे सभी एसएलपी लेकर के आएंगे, कोई आईए लेकर के आएगा, उसी में टैग हो जाएगा। तो आप एक बार बात कर लीजिएगा कि हमें क्या क्या चीजें रखनी है, क्या क्या बात हाई कोर्ट में करना है प्रॉपर तरीके से। इसके बाद अब चूंकि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है, हाई कोर्ट इसके बियॉन्ड नहीं जा सकता है, तो जाहिर सी बात है हमारा केस जो है तो डिस्पोज होगा, हमारी जो रिट होगी वो डिसमिस होगी। इसके बाद जब डिसमिस होगी तो हम सुप्रीम कोर्ट में आएंगे। और एक और अच्छी बात यह होगी कि जब हाई कोर्ट अपना जजमेंट देगा तो उस जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट का रेफरेंस होगा कि ये जजमेंट आ गया है, तो हम आपको जो है तो यहाँ पे हाई कोर्ट में रिलीफ नहीं दे सकते। तो अब वहां पे क्या होगा, हाई कोर्ट का जो जजमेंट होगा असल में सुप्रीम कोर्ट का ही जजमेंट का फोटोकॉपी होगा। तो अब जब हम सुप्रीम कोर्ट आएंगे एसएलपी लेके, तो उस जजमेंट को जो हाई कोर्ट ने लिख करके दिया है उसका हम अपोज करेंगे लाइन बाई लाइन अपने रेगुलेशन अपने एक्ट अकॉर्डिंग। देखिए इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है जो आरटी एक्ट है ना, उसमें सेक्शन ट्वेंटी वन थ्री वन है, ट्वेंटी थ्री वन में ये कहता है मिनिमम क्वालिफिकेशन फॉर अपॉइंटमेंट। मतलब आपके पास एक व्यक्ति जो मिनिमम क्वालिफिकेशन प्राप्त करेगा वो मिनिमम क्वालिफिकेशन फॉर अपॉइंटमेंट होती है, ना कि सिर्फ कंटिन्यू सर्विस। ऐसी कोई बात नहीं होती है कि एक जो क्वालिफिकेशन है वो कंटिन्यू सर्विस के लिए होती है और एक होती है अपॉइंटमेंट के लिए। ऐसा आरटी एक्ट में नहीं है और आरटी एक्ट से ऊपर कोई कोर्ट नहीं है। वो अलग बात है कि वहां पे वो मिसगाइड हो गए, उनको मिसगाइड कर दिया गया। तो हमारी जो क्वालिफिकेशन हमें तेईस का एक प्राप्त कराया गया है और तेईस का एक है मिनिमम क्वालिफिकेशन फॉर अपॉइंटमेंट। इसके बाद जब हम रेगुलेशन 2014 पे जाएंगे तो हमारा डीएलएड जो ओडीएल है उसका curriculum D.El.Ed face to face के बराबर है। दोनों को कराने की मेथडोलॉजी अलग है, तो मेथडोलॉजी से कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसके लिए हमारे पास बहुत सारे साक्ष्य हैं कि अलग अलग तरह से ओडीएल मोड पे किए हुए कोर्स भी जो है तो मान्य होते। गवई सर को अच्छे से क्लियरली समझाया नहीं गया कि असल में ओडीएल मोड में पहले ही जो है तो एनसीटी के पास कोर्स है, उन्हें लगा ऐसे आनन फानन में कोई कोर्स बना के करा दिया गया है, कॉलम पूरा करा दिया गया है ताकि इनकी क्वालिफिकेशन बनी रहे। और दूसरी चीज जो तेईस का एक है, वो ये कहता है जो एनसीटी का गजट नोटिफिकेशन 2010 का है, मिनिमम क्वालिफिकेशन, जिसमें लिखा है दो वर्षीय डिप्लोमा चाहिए अपॉइंटमेंट के लिए। तो अपॉइंटमेंट के लिए जो देश के कोई मतलब कोई भी स्कूल हो वो आरटी एक्ट में ही वर्णित है, टू के एन। टू के एन में मतलब सरकारी, government, government control, aided, private सभी स्कूल आते हैं। अब सपोज करिए कोई एक व्यक्ति टू के एन के एक स्कूल में पढ़ा रहा है और टू के एन के ही दूसरे स्कूल में वो कैसे नहीं जा सकता, क्या उसमें वॉयलेट हो जाएगा? कुछ भी वॉयलेट नहीं हो रहा। वो चीज सारी चीजें नहीं प्लेस की गई। हमारा मैटर इतना क्लीन और इतना हमारे पास हमारी मेरिट है हमारे इस केस में कि बहुत आसानी से जीत जाएंगे। एक चीज को लेकर के हम अड़ जाएं अपने करिकुलम को लेकर के। बात रही महीने की, तो देखिए महीने में ना तो रेगुलर डीएलएड होता है, ना तो फेस टू फेस, ना तो ओडीएल डीएलएड होता है। जो रेगुलर डीएलएड होता है वो दिन में होता है, 400 दिन टोटल होते हैं दो साल में, और हमारे में जो होते हैं घंटे होते हैं, अप्रॉक्स 2000 आवर्स होते हैं। जो हमारे पास हैं, सारा हमारे पास प्रूफ है, उसको हम कोर्ट में प्रूफ करेंगे। जब भी जैसा गाइड करेंगे, भी संतोष सर से और मीटिंग होगी इस चीज को लेकर कि कैसे हाई कोर्ट में जाना है, कैसे वहां पे लड़ना है, फिर एसएलपी लेकर कैसे आना, वो सारी चीजें अपडेट को आपको समय समय पर दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद।
तो साथ ही आपने धीरेन्द्र जी को सुना, आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि हमारा डिग्री कितना एलिजिबल है, ठीक है। हालांकि एक टेक्निकल बातें हैं, इन्होंने आप बताने का बताने का प्रयास किया है।
शॉर्ट में बताया मैंने।
अब हम लोग देखते हैं दोस्त कि कैसे करना है सॉल्व। आप लोग निराश हैं, मुझे पता है, लोग परेशान हैं, कई लोगों का फ़ोन भी आया था मेरे पास, लोग रो भी लख भी रहे हैं। अब क्या करें, नसीब में जो लिखा होगा सो होगा। अब क्या कर, अब अब लड़े ना तो छोड़ दें, अब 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 क्या करें, विकल्प तो यही है कि हम लड़ें और लड़ते रहे।
हारा ही तो
हमारे साथ सारे साथी यहाँ पे सात दिनों से रुके हुए हैं। अब छोड़ छोड़ भी नहीं सकते हैं इसको, यदि छोड़ दें तो फिर क्या होगा, तो हमारी तो मजबूरी है लड़ना, और आप कहते भी हैं कि लड़िए, और सब कोई कह दे कि नहीं लड़िए तो फिर भी हमारी नौकरी है, हमको तो लड़ना ही होगा, क्योंकि हमको सिक्स टू एट में जाने से वंचित किया गया है। और जीत मिलेगा, आपको चिंता नहीं करना है, घबराने की बात नहीं है। तनाव तो है, तनाव तो मुझे भी है। अब तनाव लेने से क्या होगा, हर हाल में इस मामले को हमको देखना है और आगे की जो भी रणनीति होगी, कल हमारे जितने भी है एडवोकेट साहब से पुनः मीटिंग है, मीटिंग के बाद जो भी निर्णय होगा आपसे हम लोग साझा करेंगे। फिलहाल के लिए शुभ रात्रि, धन्यवाद।